थियोग विदान सभा क्षेतर के पूर्वविधायक स्वर्ग्य राकेश वर्मा की पुन्यति थी पर उनके परिवार वालों दौरा क्षेतर के असपतालों के चेकित्सकों एवम कोरोना पेडितों को प्रतान की गई राहत सामगरी को मंत्री सुरेश भारत्वाज ने हरी छंडी दिखाकर रवाना किया। उन्होंने बताए कि इस से अस्पतालों में कारे कर रहे फ्रंट लाइन वर्कर्स की सुरक्षा के साथ साथ सुविधा भी प्राप्त होगी। रिक्ता प्रदान करते हुए उनका परिवार हमेशा समाथ सेवा से जुड़ा हुआ है। उन्होंने बताए कि उनके मृत्यों के प्रश्चात उनके परिवार द्वारा ठीयों गस्पताल को एंबूलेंस प्रदान की गई है। और करोनकाल के दोरान मास्क के साथ साथ अन्य आवेशक सामगरी भी वितरत की गई है। ताकि आमजनता को उसका लाब प्राप्थ हो सके। उन्होंने इसने कारे के लिए परिवार जनों का अभार व्यक्त किया। जिसमें अट्मास्फियर से जो है ऑक्सिजन बनती है। तो वो इन्होंने प्रदान किये हैं। मैं हिमाचल प्रदेश सरकार की योर से शिरी आरार वर्माजी, इनके स्पुत्र शिरी एक लब्याज वर्माजी और इनके सारे परिवार का बहुत बहुत अभार व्यक्त करता हूं। उनके स्वर्माजी तो चले गए लेकिन उनकी याद जो है वो हमेशा जिंदा रहेगी विशेश रूप से ठ्योक ख्षेतर में जहां उन्होंने विकास के अथा काम किये हैं। और आज भी उनका प्रिवार जो है वो उनकी याद में इस ख्षेतर के जो क्रोना पीडित लोग हैं उनकी मदद में आगे आ रहे हैं। इसके लिए प्रदेश सरकार की ओर से मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं। वहीं इस अफसर पर स्वर्गे राकेश वर्मा के पीता एवं पुर्व डीजीपी हिमाचर प्रदेश आरार वर्मा ने भावुक होते हुए कहा कि आमतोर पर बच्चे अपने मादा पीता से सीखते हैं। लेकिन उन्हें अपनी बेटे से काफे कुछ सीखने को मिला है। औ बेटा की तारिफ करना पिता के रूप में मुझे इतना अच्छा नहीं लग रहा है। पर एक दो चीज मैं जरूर कहूंगा। आम तोर पर बेटे जो हैं या बच्चे जो हैं वो माबाप से सीखते हैं। पर मुझे सभी मान हो रहा है ये कहते हुए कि मैंने भी जो उनका पिता हूं और काफी जगा काम किये हैं आई पिया सबसर हूं। जगा जगा लोगों की सेवा करता रहा हूं। और मैंने अनुभवी प्राप्त किया है। पर एक बात कहते हुए मुझे खुशी हो रही है स्वभी मान के बाप से कह रहा हुए कि मैंने भी राके से कुछ जरुशी है। वो दो तीन चीदे उनमें से एक थी। उसमें एक सहास था। सयम था। और सेवा भाव इतना भरा हुए था। विशेश कर गृवियों के प्रती और पिछ्ड़ों के प्रती। मेरे मन में जबरतासी कहने को आ रहा है ये कि अभी ही इस करोना के काल में बहुत सारे लोग इस देश में ऐसे थे जो भूखे बचारे गरीब आदमी अपनी जगों से अपने घर जहां काम करते तो हाँचे अपने घर जाना चाह रहे थे। तो वो भूखे मरते थे रास्ते में शाम को बैठे थे हम, मुझे याद है अच्छी तरह से, कहने लगा, पापा आपके पास दस अजार तो नहीं, मैं चुप रहा, मेरी धरम पत्नी नहीं कहा, हाँ, हाँ, राकेश मेरे पास है, मुझे नहीं पता क्यों ले रहा था हो दस अजार, दूसे दिन सुभा साधे ब पूरा करना था, मैं सियम साथ को दे के आया, उन भुकों को दे दे हूँ, और यहीं भी दूसरी बात और, उतने बचारे नहीं, एक लाग होर देना था, था छातर हजार उसके पास, मेरी बहु के फास छोड़ा उसने, वो छातर हजार, और बोला, इंदू, जब यह एक पर इंदू ने, मेरी बहु ने, अपने कुछ पैसे उसमें डालके, वो लाख जोड़ दिया, और उनके निधन के, मेरा ख्याल है, एक अफ़ते के बाद ही, एक कलवया को भेजा, कि यह भी सियम फंड में दे हो, उने को मिले जो बुके मर रहे हैं, देखो, उसका, उसको ऐ बनाने में तो उसको पागल पन था, देखना कहां लोगों को सड़कनी वहां, कहां पानी नहीं है लोगों को वहां, ठीक है, अच्छे काम बहुत लोग करते हैं, इसलिए मुझे उसके बारे में ज्यादा बोलना जरूई नहीं, और अच्छा भी नहीं लगता है, पर उसमे जो चीजें थी, जो मैंने उससे सीखी, मैं वही वही चीजें, कुछ शब्दों मैं आपको बताना जा रहा हूं, क्योंके मैं थोड़ा भाउख हो रहा हूं, तो इसलिए मिजाद एक कुछ नहीं कहूंगा, मैं ये चाहता हूं, कि भगवान उसकी आत्मा को शांती दे, सु उसको और कुछ नीचे आईए, भगवान अपने चर्नों में ले जाओ, उसको जैसे कैसे हो, वो बड़ा अच्छा दूई था भचाना, वो सबकी मदद करने के बगएर उसको शांती नहीं मिलती थी, भगवान आप उसको शांती दो, और था तो शांतो, बर शांत क्या हो त बताया कैसा करो, तो उसने भी थोड़ा सा भगवान आपकी शिक्षा से उस पे चलने का प्रयास किया है, और इसलिए भगवान आप उसको उससे जरूर खुश होंगे, हो सकता है, ये मेरी अपनी भावना ही हो, पर ये भावना मेरी गलत नहीं है, वो शांत और सहासी आदम भगवान इसको श्द्र करना।